परमेश्वर की आशीषें छल और कपट से हासिल नहीं की जा सकती। सृष्टिकर्ता परमेश्वर चाहता है कि एक मसीही अपना आत्मिक जीवन विश्वास के साथ जिए। वैसे विश्वास के बिना आत्मिक जीवन जिया ही नहीं जा सकता। जब भी आपके मन में कोई आत्मिक सोच होती है या आप जीवन में कोई आत्मिक फैसला ले रहे होते हैं तो समझो उस क्षण में आप आत्मिक जीवन जी रहे होते हैं। लेकिन इसके ठीक विपरीत, जब आपके मन में कोई सांसारिक सोच होती है या आप शरीर में कोई फैसला ले रहे होते हैं तो उस क्षण आप केवल शारीरिक जीवन जी रहे होते हैं। एक मनुष्य जिसने अभी अपने पापों से मन फिराकर यीशु के बलिदान से मिलने वाली क्षमा स्वीकार नहीं की है, मतलब उसका उद्धार नहीं हुआ है और उसे पवित्र आत्मा नहीं मिला है, तो उसका तो आत्मिक जीवन अभी आरंभ ही नहीं हुआ है। इसलिए जाहिर है वो केवल शारीरिक और सांसारिक जीवन ही जिएगा। लेकिन एक मसीही जिसका उद्धार हो चुका है, परमेश्वर उससे अपेक्षा रखता है कि वो सदा आत्मिक जीवन ही जिए, मतलब परमेश्वर के वचन के आधार पर जिए। लेकिन ऐसा मनुष्य भी कई बार सांसारिक सोच रखता है और अपने शरीर में ही फैसले लेता है। इस क्लास में हम चार लोगों के विषय में पढ़ेंगे, जिनमें से दो तो शारीरिक ही थे, लेकिन बाकी दो आत्मिक थे, मगर उन दोनों ने भी अपने अपने स्वार्थ के लिए शारीरिक फैसले लिए और उनके परिणाम भी भुगते। तो ऐसा कैसे हो जाता है कि सदा आत्मिक जीवन जीने वाला मनुष्य भी कभी-कभी अपने शरीर में फैसले लेता है? प्राकृतिक मनुष्य के अंदर केवल एक ही स्वभाव होता है जो उसे आदम से मिला है और उसमें पाप होता है। लेकिन जिस मनुष्य का नए सिरे से जन्म हो जाता है उसके अंदर दो स्वभाव हो जाते हैं, एक वंशानुगत मिला आदम का स्वभाव और दूसरा यीशु का स्वभाव, अर्थात परमेश्वर का स्वभाव। और पवित्र आत्मा सदा उसे यीशु के स्वभाव में चलने के लिए प्रोत्साहित करता है। लेकिन फिर भी वो मसीही कभी-कभी अपने आदम के स्वभाव में व्यवहार करने लगता है। क्यों? पौलुस ने कहा गलातियों के पांच सोलह में, आत्मा के अनुसार चलो तो तुम शरीर की लालसा किसी रीति से पूरी ना करोगे, क्योंकि शरीर आत्मा के विरोध में और आत्मा शरीर के विरोध में लालसा करती है और ये एक दूसरे के विरोधी हैं। यही कारण है कि हम सब कई बार सांसारिक हो जाते हैं। तो क्या समाधान है कि हम सदा आत्मिक जीवन जिएं? एक ही समाधान है, वचन। जितना वचन आपके हृदय के आसपास होगा उतना आप आत्मिक जीवन जी पाएंगे।
इसका मतलब है कि आपको निरंतर वचन का अध्ययन करते रहना पड़ेगा, जैसा आप अभी कर रहे हैं। यह वीडियो देखकर ऐसे ही करते रहिए। इस अध्याय में हम देखेंगे कि किस तरह एक पूरा परिवार विश्वास से हटकर अपनी शारीरिक बुद्धि से फैसले लेता है, जिसके परिणाम स्वरूप पूरा परिवार बिखर जाता है। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे कि कैसे याकूब छल से अपने पिता का आशीर्वाद प्राप्त करता है। उत्पत्ति 25:23 में परमेश्वर ने रिबका को बताया था कि एसाव याकूब के अधीन होगा, क्योंकि परमेश्वर को पता था कि एसाव जो बड़ा है वो उस पर विश्वास नहीं करेगा, लेकिन याकूब जो छोटा है वो करेगा। तो जाहिर है रिबका ने इसहाक को भी यह बात बताई होगी। मतलब इसहाक को भी पता चल गया था कि परमेश्वर ने याकूब को चुना है अपनी योजना पूरी करने के लिए, एसाव को नहीं। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे नवंबर के videos में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी नवंबर का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माय अकाउंट में नवंबर के videos में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे videos बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे वेबसाइट के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।